आयूर्वेद अपनाए, स्वास्था अपनाए आयूर्वेद ये कैसी चिकित सापदती है, जो रोगों को जड़ समेत खतम करती है हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल वनश्पती दर्सन और फायदे में हम आपका स्वागत करते है दोस्तों, आज का हमारा टोपिक है चेहरे पर अदबुत निखार, पास लाए मन चाहा प्यार फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह आपके घर पर ही बिना महेंगे उतपादों का इस्तेमाल किये हुए कैसे अपने चेहरे को खूबशूरत और कांती में बनाया जा सकता है यह जानने के लिए देखते रहे हमारी वीडियो और हाँ, अगर आपने अब तक हमारे इस यूट्यूब चैनल वनस्पति दर्सन और फाइदे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इस चैनल पर हम सबी उपाय को प्रैक्टिकली करके बताते हैं ताकि आप भी उन्हें आसानी से बनाकर उप्योग में ला सको दोस्तों, खुबसूरत दिखने और चैरे को आकरसक बनाने की चाह किसे नहीं होती चाहे वो लड़का हो या लड़की सबी यही चाते हैं कि लोग उनके सुंदरिय की तरफ आकरसित हो और उनकी तारीफ करें लड़कियों में तो यह चाह कुछ अधिकी होती है इसलिए वे तरह तरह के महंगे उत्पादों का इस्तिमाल करके चैरे पर निखार पाने की कोशिश करती है किन्तो यह उत्पाद कुछ समय के लिए ही चैरे को खुबशुरत दिखा देते हैं फिर चैरा दुबारा वैसा ही हो जाता है यही नहीं इन उत्पादों में मिले कैमिकल्स चैरे की तवचा को हानी भी पहुँचाते हैं और इनका इस्तेमाल करने वालों को समय से पहले बुबड़ा बना देते हैं लेकिन गवराई नहीं आज हम आपको एक ऐसे गरेलू उपाय को बताने जा रहे हैं जो पर्मानेंटली आपके चैरे को सुंदर और आकरसक बनाता है और आपको बुढ़ापे में भी जवानी जयसा निखार देता है दोस्तों, चैरे पर अदबुत निखार पाने और बुढ़ापे में भी जवान बने रहने के लिए आपको एक फेस पैक्ट बनाना है मात्र तीन चीजों की आवशक्ता होगी जिनमें पहली है दूद, दूसरी है हल्दी, और तीसरी चीज़ जो आपको चाहिए वो है बेशन दोस्तों इस फेस पैक को बनाने के लिए आप सबसे पहले एक कटोरी में एक सी देट चमच बेशन ले ले और इसमें फिर जरासी हल्दी मिला लें इसके बाद आप इसमें दो से डाई चमच कच्छा दूद मिलाए और तीनों सामगरियों को अच्छी तरह मिला करें पेश तियार करें दोस्तों इस फेस पैक को आप अपने चेरे पर करीब 20-25 मिनट तक लगाए और फिर गुर्मने पानी से साफ कर लें अगर आप इस उपाय को सप्ता में दो बार अपनाते हैं तो आपको पहले सप्ता से ही चेरे में फरक दिखने लग जाएगा और इसे सिर्फ 6-7 बार उपयोग में आपको एक निखिर हुई सवस्त तबचा पराप्त हुई तो दोस्तों आप भी सुपाय को पनाए और अपनी खूब सूर्ती में चाह चान लगाएं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हैं तो आप इस वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों रिष्टेदारों और सोशिल नेटवर्किंग साइट्स पर सेयर करना बिलकुल ना भूलें ताकि वे सब भी इस वीडियो को देखकर इसका लाव उठा सके और आप ही की तरह अदबुत निखार पा सके थैंक यू फॉर वाचिंग आवर वीडियो फ्रेंड्स खाल्ड़ वाचिंग साइब।